नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। टीएमसी सांसद Mahua Moitra जो संसद के अंदर चीखती थी, चिल्लाती थी, लड़ती थी, झगड़ा करती थी, अब भीगी बिल्ली बन गई है, डर लगने लगा है। 31 तारीख को उन्हें बुलाया गया था, उन्होंने एप्लीकेशन लिखा है कि मुझे 4-5 दिनों का वक्त दीजिए। 5 नवंबर को वो एथिक्स कमेटी के सामने हाजिर होना चाहती है, 5 दिन का एक्सटेंशन मांगा है। और ये इसलिए क्योंकि Mahua Moitra को ये बात समझ में आ गई है कि तीन तीन मंत्रालय उनके पीछे जांच कर रही है, अलग-अलग चीजों की जांच हो रही है और खास करके इनकी जो विदेश यात्राएं हुई हैं उससे कई सारे राज खुलने वाले हैं और किस तरह की जांच तीनों मंत्रालय में हो रहे हैं इसकी कुछ एक्सक्लूसिव जानकारियां भी मैं आपको दूंगा। लेकिन उससे पहले Mahua Moitra को यह बात अब समझ में आ गया है कि वो ज्यादा दिन बाहर नहीं रह सकती, उनको जेल जाना पड़ सकता है, लेकिन लड़ते हुए वो दिखना चाहती है। वो चाहती है कि मुझे डरा हुआ कोई ना समझे, मैं मोदी से अडानी से लड़ती हुई मुझे जेल में डाला गया। जिस तरीके से ये देखिए आज संजय सिंह की सुनवाई हो रही है, आम आदमी पार्टी छाती पीट के चिल्ला रहे हैं कि शेर है, शेर है। हाईकोर्ट ने कहा भाई शेर है तो उसको पिंजड़े में डालो, लेकिन ये लोग कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी से सवाल पूछता है इसलिए अन्याय हो रहा है। लेकिन Mahua Moitra भी क्या इस तरह का तमाशा कर पाएंगी? पार्टी तो साथ नहीं दे रही, लेकिन तीन तीन मंत्रालय की तरफ से जो डंडा चल रहा है उससे काफी लोगों की ये जो एंटी मोदी एंटी अडानी राग अलापने वाला जो पूरा गैंग है, जो इकोसिस्टम है, जो उसमें पत्रकार, नेता, पॉलिटिकल पार्टीज, प्रोफेसर्स, बड़े बड़े एडिटर्स, इनके अंदर तहलका मचा हुआ है, क्योंकि ये तीन मंत्रालय जिसमें अमित शाह जी का गृह मंत्रालय भी, IT ministry भी और विदेश मंत्रालय भी Mahua Moitra के कारनामों की जांच में जुटा हुआ है। क्या-क्या खबरें आई है उसको पहले जरा सुनिए। Lok Sabha ethics committee writes to the Ministry of External Affairs MEA To authenticate businessman Darshan Hiranandani's sworn affidavit so that it can be produced as a legal document and can be read as his statement in the ongoing cash for query row against Trinamool Congress MP Mahua Moitra. The Ethics Committee said the Trinamool MP Mahua Moitra will be summoned on October 31st for further questioning in the case. पहली चिट्ठी गई है विदेश मंत्रालय के पास, किस चीज के लिए? अब आप देखिए धीरे धीरे कैसे Mahua Moitra को एक बड़े से जाल में वो फंसती चली जा रही है। दुबई से विदेश मंत्रालय से बाकायदा नोटराइज्ड करके हीरानंदानी ने अपने एफिडेविट को एथिक्स कमेटी के पास भेजा। अब ये सारे डॉक्यूमेंट्स को विदेश मंत्रालय से कहा जा रहा है कि उसने जो एफिडेविट दिए हैं उसमें जो तमाम चीजें आप अपने हिसाब से जांच करके बताइए कि कितना ऑथेंटिकेटेड है, क्या है इसकी सच्चाई। और वो इसलिए कराया जा रहा है, जो मूट क्वेश्चन है वो ये कि एक बार रिपोर्ट बन के आती है विदेश मंत्रालय से तो ये अपने आप में एक लीगल डॉक्यूमेंट बन जाएगा, ताकि इसे कोर्ट में और हर जगह इसे पेश किया जा सके। मतलब कानूनी तौर पे वो बच नहीं पाएंगी। ये Mahua Moitra जो कह रही थी कि हीरानंदानी को रिवॉल्वर सटा करके ये बयान दिलवाए गए हैं, वो भी झूठ हो जाएगा। ये फिर कोर्ट के अंदर जब ये कभी भी कोर्ट के अंदर जाएंगी तो वहां इस तरह के डॉक्यूमेंट को बाकायदा लीगल डॉक्यूमेंट बनाया जाएगा। मतलब दर्शन हीरानंदानी के चीजों को ऑथेंटिकेट करके विदेश मंत्रालय एथिक्स कमेटी को देने वाली है और यही डॉक्यूमेंट आगे अगर इन्वेस्टिगेशन होता है सीबीआई या फिर कोर्ट में उसे पेश किया जाएगा। दूसरी चीज, the two people who were summoned today, the lawyer and Nishikant Dubey, were heard attentively. After that, it was decided that Mahua Moitra would be called on 31st October. She will come and present her part. Sonkar also said that the panel has sent letters to the Information Technology Ministry and the Home Ministry seeking details on key aspects of the case for a deeper investigation. ये सोनकर साहब एथिक्स कमेटी के चेयरमैन हैं। 31 तारीख को बुलाया गया है और जैसे ही इसकी घोषणा हुई थी Mahua Moitra आनन फानन उन्होंने वापस चिट्ठी लिखी कि भाई my Lord इतना जल्दी नहीं, समय इसलिए बाय किया जा रहा है ताकि कोई लीगल एडवाइस, कोई लीगल इसका जो है काट, इसका तोड़ जो है लाया जा सके।
लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि ममता बनर्जी इनके साथ नहीं है। ममता बनर्जी ने Mahua Moitra को अकेला छोड़ दिया है, क्योंकि उनको भी मालूम है कि इस तरह से फंस चुकी है कि इसमें हाथ डालने से पूरा दामन काला हो जाएगा। इसलिए Mahua Moitra कुछ समय लेना चाह रही है, लेकिन एथिक्स कमेटी को हड़बड़ी है। यह इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री में चिट्ठी लिख करके पूछा गया है कि जरा बताओ, उन्हीं के अंदर NIC है, ये जो पार्लियामेंट में जो तमाम जो वेबसाइट के जरिए ये सारा सरकार जिसके ऊपर आधारित है वो इस डिपार्टमेंट के अंदर आता है। और ये सवाल पूछा गया है कि आप बाकायदा एक लीगल डॉक्यूमेंट बना करके भेजिए, जिसको फिर कोर्ट में और हर जगह उसकी लीगल वैलिडिटी हो कि Mahua Moitra का लॉगिन पासवर्ड कब कब कहां कहां कैसे खुला और Mahua Moitra उस वक्त कहां थी। ये सारी जानकारी एथिक्स कमेटी के पास आएगी और Mahua Moitra के खिलाफ ये सारा सब कुछ जो है वो बड़ा होता जाएगा। लेकिन समस्या सिर्फ इसकी नहीं है, ये दोनों चीजें तो हो ही रही थी। एक और बड़ी समस्या, और वो समस्या है Mahua Moitra की क्या विदेश दौरा। विदेश दौरा क्या, उसमें क्या लिखा गया है? The ethics panel will approach the Home Ministry to map TMC MPs overseas trips in the past 5 years. The Parliament panel might ask the ministry to rule out if all due procedures such as informing Lok Sabha and other clearance were taken by Moitra or not. On her part, Moitra has dismissed all the allegations against her and lashed out at Dubey and Dehadrai with fake degree MP and jilted ex comments. She claimed that Hiranandani was forced by the Prime Minister office to write the letter. क्या मसला है? गृह मंत्रालय अब Mahua Moitra के तमाम विदेश यात्राओं के बारे में जानकारी इकट्ठा करेगी। दो तीन चीजें हैं जो समझने वाली बात है कि एक सांसद होने के नाते वो विदेश यात्रा पे गई, क्या उन्होंने ड्यू प्रोसीजर को माना? क्या उन्होंने स्पीकर को इन्फॉर्म किया? वो विदेश यात्रा पे गई, कितनी बार गई, ऑफिशियल कितना था, प्राइवेट कितना था, क्या आपने गृह मंत्रालय को बताया? क्या आपने हाउस के स्पीकर को बताया? ये सारी जो प्रोसीजर्स है एक सांसद के लिए, क्या उसको फॉलो किया गया? जो जानकारी मिल रही है वो ये कि मामला बहुत पेचीदा हो जाएगा Mahua Moitra के लिए। उनके जो विजिट्स रहे हैं, जहां किसी को बिना बताए हुए वो निकल गई, इसमें एक और बड़ी जानकारी जिसका खुलासा होने वाला है वो Mahua Moitra के जर्मनी ट्रिप का। वो जर्मनी गई थी और जर्मनी गई थी तो वहां जिस जगह पे वो रुकी थी एक महीने के लिए, वहां चोरी हो गई थी और कई सारे सामान जिसकी चोरी हुई, Mahua Moitra ने वहां कंप्लेन अपने हाथों से लिख के वहां जो एफआईआर दर्ज कराया था, वो जो देहाद्री ने जो आरोप लगाए हैं कि बैग लेती थी तो फोन होता था, तो ये होता था, तो वो होता था, वो लिस्ट और चोरी के सामान में बड़ा मैचिंग है। मतलब कई सारी चीजें अपने आप साबित हो जाएंगी। अगर Mahua Moitra ने विदेश यात्रा के लिए स्पीकर को या जो एक सांसद के लिए ड्यू प्रोसीजर है उसको अगर फॉलो नहीं किया होगा तो Mahua Moitra तो गई, वो तो चारों तरफ से वो फंसती चली जा रही है। तीन इंपॉर्टेंट चीज जिसको जानना और समझना है, जिसके डर से Mahua Moitra 31 तारीख को वहां नहीं पहुंच रही है। हालांकि उन्होंने बताया यह है कि भाई दुर्गा पूजा का कार्यक्रम है, सरकारी भी है, ये भी है, वो भी है, कहीं कहीं हमें जाकर के अपने कंस्टिट्यूंसी में मीटिंग होना है। दुर्गा पूजा तो खत्म हो गया। आप लिख रहे हो कि दुर्गा पूजा को लेकर के कुछ मीटिंग्स है, दुर्गा पूजा तो खत्म। 5 तारीख तक का आपने वक्त मांगा है, ऑब्वियस सी बात है, फिर आगे 5 तारीख को ये कह सकती है कि भाई हम अभी भी तैयार नहीं हैं, कुछ और वक्त दिया जाए। ये टाइम को बाय करने का, कहीं से समर्थन हासिल करने का, कहीं कुछ कहीं कुछ कुछ हो जाए, लेकिन ये तीन चीजें जो Mahua Moitra के खिलाफ जा रही हैं, पहली ये दर्शन हीरानंदानी का एफिडेविट, जिसको विदेश मंत्रालय एक लीगल डॉक्यूमेंट की तरह उसको बाकायदा जांच परख के पेश करेगी, जिसमें यह साबित होगा कि लॉगिन पासवर्ड Mahua Moitra ने हीरानंदानी को दिए थे। यह अपने आप में बहुत बड़ा जुर्म है। नंबर 2, ये जो गिफ्ट्स वगैरह जो लिए गए, लिए दिए गए, ये जो विदेश यात्राएं हुई, उससे बहुत सारे पोल, बहुत सारी चीजें जो है वो खुलने वाली है। और नंबर 3 कि जो पैसे का आदान प्रदान हुआ है दर्शन हीरानंदानी के पास, वो तमाम सबूत है। वो पहले भी कह चुका है कि मुझे बुलाए एथिक्स कमेटी या सीबीआई, हम सामने आकर के सारे सबूत देने को तैयार हैं। तो मसला सिर्फ Mahua Moitra के लिए नहीं खराब होता दिख रहा है। ये तमाम anti Modi anti Adani gang जो कहीं कहीं से प्रसाद खा के ये जुगाली करते हैं, ये जो वर्बल डायरिया इन लोगों को हो चुका है, वो सारा गैंग एक्सपोज होने वाला है। आप देखते रहिए Capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।